दिवंगत सिस्राम ओला की पोत्र बहु अकांसा ओला का बड़ा बयान एटीवी भार से एक्स्क्लूजिब बाचित में भाट्या की माफी को बताये ड्रामा ये विरोध की तस्वीरे किसी केंदर सरकार या फिर राज सरकार की किसी निती के खिलाफ नहीं है बलकि राजस्तान परदेश के वरिष्ट निता दिवंगत सिस्राम ओला पर भाजपा के राष्ट्य परवक्ता गोरोब भाट्या की दुवारा एक टीवी डिबेट में दिये गए बयान के बाद है गोरोब भाट्या ने एक टीवी चैनल के कारिकरम के दोरान बाजस्पा के चाल, सरित्र और चेहरे की बातों को चंद सेकिंड में तार-तार कर दिया इस बयान के बाद परदेश बर में लोग सडकों पर हैं तो वहीं कॉंग्रेस के बड़े निता अपनी परती किरिया दे कर कारवाई की मांग कर रहे हैं इस बयान के बाद राजस्तान में हंगामा शुरू हो गया है, पदम स्री शीसराम ओला जुझनु जुले के अडावता गाउं के रहने वाले थे, उन्होंने सरपंच से लेकर स्रम मंत्री तक का सफर तै किया है पहली बार दिवंगत शीसराम ओला के पुत्र जुन्जुनु विधायक बिजिंदर ओला की बहु आकांसा ओला ने ETV भार से एस्क्लूजिव बादचित की है आकांसा ओला ने ETV के कृष्ण डस्सा से बादचित करते हुए बताया कि गोरव भाटिया की द्वारा पदंसरी शीसराम ओला पर जोद बयान दिया है उसकी घोर निंदा करती है उन्होंने कहा कि ओला ऐसी सक्षियत थे जिनोंने भारतिय सेना में तता उसके बाद समाज सेवा में कारिय किया वह केवल ओला परिवार का हिस्सा नहीं बलकि किसान परिवार भी उन्हें अपने परिवार का हिस्सा मानते थे भाटिया के बयान से नेकेवल ओला परिवार बल्कि पूरा किसान परिवार आहत है आज राज़तान में टिपने के बाद जो लोगों में आक्रोस है वो उनकी भावनाई है ओला सिरफ किसी राजनितिक दल का हिस्सा नहीं थे बल्कि हर किसान के परिवार का हिस्सा थे तबी आज राज्तान में एक बुजरग नेता के अप्पान पर जन आक्रोस है और वो भी अपना अप्मान समझ रहे हैं अगर वो दुनिया में होते तो किसी की हिम्मत नहीं होती आकांसा ने का कि अगर वे इस दुनिया में होते तो भाटिया जी हो या फिर पूरा भाजपा उनमें इतनी हिम्मत नहीं होती कि उनके खिलाब एक सबद बोल्स के आकांसा ने का कि भाजपा परवक्ता गोरो भाटिया माफी का ड्रामा रच रहे हैं जिसे वे सीरे से खारिज करते हैं जब टीवी पर अपमान कर रहे थे तो साब तोर पर उनका नाम लेकर अपमान किया गया उसी तरीके से टीवी चेनल पर आकर या फिर लिखित में माफी मांगे उन्होंने तो यहां तक मांग किये कि भाजपा की ओर से राष्टे इस्तर और परदेश इस्तर पर माफी मांगनी चाहिए अगर ऐसा नहीं होता है और भाजपा चुप रहती है तो भाजपा की भी इस बयान में सहमेती मानी जाएगी कोट पर है विश्वास आकांसा ने कहा कि सब का अपना आकरोश दिखाने का अलग अलग तरीका है ओला केवल ओला परिवार का इसा नहीं थे बलकि आमजन का इसा थे किसान परिवार का इसा थे कुछ लोग शड़कों पर उतर कर अपना आक्रोश दिखा रहे हैं तो वहीं कुछ लोग अदालत का दर्वाजा खटकटा रहे हैं अदालत अपनी कारवाई करेगा एक बात जरूर कहना चाहती हूँ कि इससे भी कई छोटे मुद्दो पर भाजपा सासित परदेशों में बहुत बड़ी बड़ी कारवाई हुई है आम जनों को जेल में डाला गया है हम तो सिरफ नए की मांग कर रहे हैं अदालत का दर्वाजा खटकटाया है हमें नए मिलना चाहिए अदालत अपना काम करेगा हमें पूरा विश्वास है राजपान उचन्याले के अधिवक्ता राजपाल धनकड ने भेजा नोटिस बिजेपी परवक्ता गोरव भाटिया को विदिक नोटिस भेजा है धनकड के नोटिस के उपरांत आज फिर गोरव भाटिया के कल ट्विट को ना काफी बताते हुए आज फिर से उन पर निशाना सादा है धनकड ने कहा कि गोरव भाटिया द्वारा अभी भी देश और राजस्तान के परिदेश के किसान वरक से माफी नहीं मांगी गई है और गोरव भाटिया आज भी सत्ता के नसे में दिख रहे हैं गोरोव भाटिया का बयान बिजेपी और उनकी संकिन मानसिक्ता को दर्साता है फिर से गोरोव भाटिया वे बिजेपी के सिर्ष नेतुर्तों से आगरे करूंगा की दिवंगत पदमस्री सीस्राम ओला के बारे में दिये गए बयान को वापिस ले सार्जनिक माफी मांगे अनेत्था गोरोव भाटिया के खिलाप कानूनी कारवाई अमल में लाई जाएगी चिडावा जुन्जनु से एटीवी के लिए क्रिशन डस्सागी रिपोर्ट